नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, अगर आप बीएड कर रहे हैं तो आपको भी माइक्रो टीचिंग करानी पड़ेगी। तो इसके लिए मैंने जो है एक मैथ का लेसन प्लान लिया है जो मैं आपके साथ कराने वाला हूं। उसमें हम लोग देखने वाले हैं skill of explanation. Okay friend, तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक और बेल बटन पे क्लिक कर दो, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। गाइज, आज हमसे जुड़े रहने के लिए टेलीग्राम एंड व्हाट्सएप और इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट्स चेक इट. यहाँ से देख सकते हैं, पहला जो मैंने कौशल लिया है ये स्किल ऑफ Explanation है। इसमें हम लोग स्पष्टीकरण कौशल का अभ्यास करेंगे। तो ये माइक्रो टीचिंग है, लगभग छः या सात मिनट का होता है। तो सबसे पहले इसमें आप लोग को डेट डालना है, जैसे कि 16 मार्च 2021, ये बिल्कुल ताज़ा ताज़ा है। और क्लास सेवन छात्राध्यापक का नाम यहाँ पे आपको डालना है। विषय जो है मैंने यहाँ पे मैथ चूज किया, उसका उप यानी सब सब्जेक्ट जो है मैंने रेखा गणित लिया। अगर आप यहाँ पे फिजिक्स लेते हो, विज्ञान लेते हो, साइंस, साइंस में कौन सा ले सकते हैं, भौतिक विज्ञान लेते हैं या जीव विज्ञान लेते हैं या फिर रसायन विज्ञान, वो आपको डालना है। यहाँ पे प्रकरण आपको डालना पड़ेगा, जैसा कि मैंने यहाँ पे लिया है समकोण त्रिभुज राइट एंगल, और इसकी जो अवधि होती है यानी ड्यूरेशन सिक्स मिनट होती है। और यहाँ पे टीच रीटीच यानी पाठ और पुनर्पाठ, यहाँ पे अगर आप पहली बार पढ़ा रहे हो तो पाठ, अगर उसी पाठ को दोबारा पढ़ा रहे हैं तो पुनर्पाठ पे आपको टिक करना होगा। अब ये कौशल के घटक है जो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसमें टोटल आठ जो होते हैं घटक। पहला है स्पष्टीकरण करने की कड़ियों का समुचित प्रयोग, सेकंड है प्रारंभिक कथनों का प्रयोग, तीसरा है निष्कर्षात्मक कथनों का प्रयोग, और चौथा है धारा प्रवाह भाषा का प्रयोग, पांचवा है आपका घटक उपयुक्त शब्दों का प्रयोग, छठा है छात्रों की समझ के परीक्षण के लिए बीच में प्रश्न, यानी जो भी टॉपिक आप पढ़ा रहे हैं तो उसके बीच में समझ के लिए छात्रों से जो है आपको क्या करना पड़ेगा, क्वेश्चन पूछना पड़ेगा। सेवेंथ है प्रश्नों का सही उत्तर प्राप्त करना, यानी जो आपने क्वेश्चन पढ़ाया है अगर उससे रिलेटेड आप अगर क्वेश्चन पूछते हैं तो उससे आपको जो जानकारी मिले बिल्कुल सही प्राप्त हो। आठवां है कथनों का तारतम्यता। तो ये रहे कौशल के आठ घटक। अब इसमें आपको क्या करना है, सहायक सामग्री में अगर आप राइट एंगल ट्रायंगल ले जाते हैं बना के तो इसमें चार्ट आपको ले जाना है। और सेकंड हो जाएगा अन्य कक्षा उपयोगी सामग्री, इसमें आपका चाक डस्टर हो जाएगा। पूर्व ज्ञान में आप लोग लिखेंगे कि बालक समकोण त्रिभुज के बारे में सामान्य जानकारी रखता है, और प्रारंभिक कथन हो जाएगा आज मैं स्पष्टीकरण कौशल का अभ्यास करूंगा। ओके, उसके बाद नेक्स्ट आपको यहाँ पे बनाना पड़ेगा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया। कुछ इस तरीके का कॉलम आपको जो है स्केल लेके बनाना पड़ेगा। एक कॉलम में आप लिखेंगे छात्राध्यापक क्रियाएं, सेकंड में विद्यार्थी क्रियाएं, इधर रहेगी विधि प्रविधि व सहायक सामग्री, इधर श्यामपट कार्य रहेगा, और ये आपका प्रयुक्त घटक रहेगा कि आपने कौन कौन से घटक का यूज किया है।
तो सबसे पहले आपको यहाँ पे विकास प्रश्न लिखना होगा। विकास प्रश्न में आपसे पूछ सकते हैं कि समकोण त्रिभुज की प्रकृति से आप क्या समझते हैं। यहाँ विद्यार्थी को समझ में नहीं आएगा, यहाँ पे वो लोग आंसर नहीं देंगे। तो ये कौन सी विधि हो गई, प्रश्नोत्तर पर विधि हो गई। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, एक्सप्लेन करना है, यानी स्पष्ट करना है कि ऐसा त्रिभुज जिसका एक कोण कितना होता है, 90 डिग्री का होता है, यानी ऐसा त्रिभुज जिसका एक एंगल कितने डिग्री का हो, 90 डिग्री का हो, ऐसे त्रिभुज को हम लोग क्या कहते हैं, समकोण त्रिभुज कहते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल कहते हैं। और इसके तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 होता है। तो एक नब्बे है तो ये दोनों कितने हो जाएंगे, 45 45 हो जाएंगे, यानी नब्बे नब्बे प्लस नब्बे एक सौ अस्सी होता है, यानी इसको 50 और 40 में भी तोड़ सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप जो इसको तोड़ सकते हैं। समकोण त्रिभुज को भुजाओं को हम तीन भागों में विभाजित करते हैं। तो इसके भुजाओं को कितने भागों में विभाजित करते हैं, तो तीन भागों में विभाजित करते हैं। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, पहला लंब, यानी जो ये एंगल के साथ बना रही है भुजा, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, लंब बोलेंगे। और एंगल के सामने वाली भुजा को हम लोग कर्ण बोलते हैं। लंब परपेंडिकुलर, ये हाइपोटेनस हो जाएगा और ये बेस हो जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं इसको क्या बोलते हैं, लंब और आधार और कर्ण, ये बेस होता है, परपेंडिकुलर, हाइपोटेनस, सब कुछ मैंने आपको इसमें बता दिया है। अब जो भुजा 90 डिग्री का कोण बनाती है, यानी ये जो भुजा जो है 90 डिग्री का कोण बनाती है, इसको परपेंडिकुलर लंब बोलते हैं। और जो 90 डिग्री के सामने वाली भुजा, यानी ये जो है इसके सामने वाली भुजा, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कर्ण बोलते हैं या हाइपोटेनस बोलते हैं। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट जो है आपको जो शेष बची भुजा उसको क्या बोलते हैं, आधार बोलते हैं। तो ये आपको इतना पता चल गया, आपने इतना एक्सप्लेन कर दिया। नेक्स्ट आप क्या कर सकते हैं इसमें, यदि हमको समकोण त्रिभुज की दो भुजाएं, यहाँ से देख सकते हैं, आपने पाइथागोरस थ्योरम पढ़ा होगा क्लास नाइन्थ एट में, अगर आपको पता है तो जैसे आपको दो अगर पॉइंट पता है, यानी कर्ण पता है या फिर लंब पता है, तो उससे आप लोग आधार फाइंड कर सकते हैं। किसी भी दो भुजा को अगर आपको जानकारी हो तो आप लोग तीसरी भुजा ज्ञात कर सकते हैं। तो समकोण त्रिभुज की दो भुजाओं का मान दिया हो वह तीसरी भुजा का मान ज्ञात करना हो तो इसके लिए हम एक प्रमेय का प्रयोग करते हैं जो कि पाइथागोरस प्रमेय कहलाती है। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, आप लोग बता सकते हैं फ्रेंड।
तो फ्रेंड यहाँ देख सकते हैं आपको बोध प्रश्न यहाँ लिखना होगा। जैसे कि मैंने ये बनाया है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया, यहाँ छात्र अध्यापक क्रियाएं, विद्यार्थी क्रियाएं, विधि प्रविधि व सहायक सामग्री, श्यामपट्ट कार्य और प्रयुक्त घटक। तो मैंने बोध प्रश्न लिया है कि समकोण त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, तो कितना होता है यहाँ पे स्टूडेंट बताएंगे 180 होता है, क्योंकि मैंने अभी स्पष्ट करके सबको बताया था। और ये कौन सी विधि थी, तो प्रश्नोत्तर विधि थी। फिर मैंने पूछा 90 डिग्री के कोण के सामने की भुजा क्या कहलाती है, तो क्या कहलाती है, हाइपोटेनस यानी कर्ण कहलाती है, और ये प्रश्नोत्तर प्रविधि था। फिर मैंने थर्ड क्वेश्चन पूछा कि 90 डिग्री कोण बनाने वाली भुजा क्या कहलाती है, तो वो लंब कहलाती है यानी परपेंडिकुलर, और ये भी प्रश्नोत्तर विधि। अगर आप इसमें क्वेश्चन और ऐड करना चाहते हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं कि मान लीजिए अगर आपको समकोण त्रिभुज में दो जो है साइड पता है, जैसे मान लीजिए लंब पता है और आधार पता है, तो इन दो की सहायता से आप तीसरी प्रमेय ज्ञात कर सकते हैं। तो इसमें कौन सा प्रमेय लगेगा, तो पाइथागोरस थ्योरम लगेगा, यानी पाइथागोरस प्रमेय की सहायता से जो है आप तीसरा इसका जो है प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर जो है आपको फार्मूले लगा के जो है इसका थर्ड जो है आप पता कर सकते हैं। इसके बाद आप जो है इसको यहीं पर ब्रेक कर वो छोड़ दीजिए। उसके बाद अंतिम कथन आपको ये लिखना होगा कि आज मैंने स्पष्टीकरण कौशल का अभ्यास किया। ओके, नेक्स्ट आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे निरीक्षण तालिका रेटिंग स्केल बनाना पड़ेगा। जैसे कि मैंने बताया है कि कौशल प्रयोग के लिए निरीक्षण अनुसूची तथा रेटिंग स्केल। उसके बाद यहाँ पे निर्देशक आपको लिखना होगा कि पर्यवेक्षक घटकों के प्रयोग की बारंबारता प्रदर्शित करने के लिए घटक के प्रयोग करने पर टैली लगाएं और पर्यवेक्षक मूल्यांकन के लिए छः बिंदु जैसा कि one two three four five six कौशल प्रयोग की उपयुक्तता निर्धारित करते हुए उपयुक्त अंक को गोला लगाएं। जैसा कि मैंने यहाँ पे अपने वो जो घटक थे पूरे लिख दिए हैं। और यहाँ पे देखिए मुझे क्या क्या जो है कमेंट मिले हैं समालोचन सुझाव में। तो यहाँ 45 डिग्री के जो है सर्कुलेशन पर आपको खड़े होना है, ठीक है। अगर आप बोर्ड पे लिखते हैं तो बोर्ड पे जो है 45 डिग्री के एंगल पे ही आपको लिखना है। सेकेंड है मुझे मिला है कमेंट, उचित कड़ियों का प्रयोग करें, ठीक है। और ये डेट है 17 मार्च 2021 का, और यहाँ देख सकते हैं सब कुछ मैंने लगभग आपको बता दिया फ्रेंड। तो ये रहा आपका स्पष्टीकरण यानी स्किल ऑफ Explanation. मैंने अगर कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।